हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम राकेश वर्मा और मेरे यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं फिर आपसे अपनी एक ट्रिक शेयर करूंगा और ट्रिक रहेगी कृष्णा नदी की चौदह सहायक नदियों के नाम याद करने की ट्रिक पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में कृष्णा नदी की जो चौदह प्रमुख सहायक नदियां हैं जो हमारे एग्जाम में पूछी जा सकती हैं, पूछी गई हैं, हम उन्हीं की ट्रिक बना रहे हैं, क्योंकि ऐसी बहुत सारी सहायक नदियां होती हैं जहाँ जहाँ से नदियां गुजरती हैं वहाँ कई सहायक नदियां होती हैं, पर जो प्रमुख रूप से नदियां हैं हम उनको याद करेंगे। तो दोस्तों, सहायक नदियां चौदह हैं, तो ट्रिक भी थोड़ी सी बड़ी होगी पर सरल होगी और आपको उन ट्रिक से ही चौदह नदियों के नाम याद होंगे। इसलिए आप मेरे वीडियो को शुरू से अंत तक देखें और ट्रिक को समझें। सबसे पहले कुछ जानकारी ले लेते हैं, सामान्य जानकारी कृष्णा नदी के बारे में। तो कृष्णा नदी दक्षिण भारत की एक महत्वपूर्ण नदी है और इसका उद्गम महाराष्ट्र राज्य में महाबलेश्वर के समीप पश्चिमी घाट श्रृंखला से होता है, जो भारत के पश्चिमी समुद्र तट से अधिक दूर नहीं है। यह पूर्व से पश्चिम की ओर बहती है और फिर सामान्यतः दक्षिण पूर्वी दिशा में सांगली से होते हुए कर्नाटक राज्य सीमा की ओर बहती है। यहाँ पहुंचकर यह नदी पूर्व की ओर मुड़ जाती है और अनियमित गति से कर्नाटक और आंध्र प्रदेश राज्य से होकर बहती है। अब यह दक्षिण पूर्व व फिर पूर्वोत्तर दिशा में घूम जाती है और इसके बाद पूर्व में विजयवाड़ा में अपने डेल्टा शीर्ष की ओर बहती है। यहाँ से लगभग एक हज़ार दो सौ नब्बे किलोमीटर की दूरी तय करने करके यह बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। इस नदी की लंबाई प्रायः एक हज़ार चार सौ किलोमीटर है और भारत की यह चौथी बड़ी नदी है कृष्णा नदी। अब बात करते हैं इनकी सहायक नदियां। तो देखिए, सहायक नदियां हैं चौदह प्रमुख सहायक नदियां। पहला तुंगभद्रा नदी, दूसरा कोयना नदी, तीसरा भीमा नदी, चौथा कुंडली नदी, पांचवा मालप्रभा नदी, छठवां घटप्रभा नदी, सातवां येरला नदी, आठवां वारना नदी, नौवां बिंदी नदी, दसवां मूसी नदी, ग्यारहवां दूधगंगा नदी, बारहवां वेदावती नदी, तेरहवां पंचगंगा नदी और चौदहवां अमरावती नदी। तो दोस्तों, ट्रिक जानने से पहले आपको नदियों के नाम ध्यान से पढ़ लेने हैं, उसके बाद हम ट्रिक से आपको इन नदियों के नाम याद आएंगे। तो चलिए देखिए, ट्रिक देखते हैं। थोड़ा फनी रहेगा वाक्य सेंटेंस, पर आपको इसमें पूरे चौदह नदियों के नाम मिल जाने। देखिए ट्रिक क्या है, आप देख रहे होंगे। अवे अवे ये भीकू मामू तू बिंदु को पंच घाव है। थोड़ा समझ के पढ़ें इसको, जैसे कोई अलग दूसरी भाषाएं बोल रहा है। अवे जो अपन दोस्ती यारी में बोलते हैं एक दूसरे को, अवे क्या कर रहा है इस तरीके से। अवे ये भीखू मामू, पहले आप इतना याद कर सकते हैं। अवे ये भीखू मामू तू बिंदु को पंचघाव है। अवे ये भीखू मामू तू बिंदु को पंचघाव है, इतना याद करना है। आप आधा आधा सेंटेंस याद कर सकते हैं। अवे ए भीखू मामू, ये तो आसान है, आपको बन जाएगा। अभी बोलना है जैसे हम किसी दोस्त से बोल रहे हैं, किसी मामू से बोल रहे हैं, अबे ये भीखू मामू, उसका नाम भीखू है, अबे ये भीखू मामू। उसके बाद दूसरा सेंटेंस आपको याद कर लेना है, तू बिंदु को पंचघाव है। इस तरीके से आप एक लय में याद कर सकते हैं, तू बिंदु को पंचघाव है, अबे ये भीखू मामू तो बिंदु को पंचघाव है। अब देखिए हम इससे जब आपको ये याद हो जाएगा तो इससे आपको पूरी चौदह नदियों के नाम देखिए किस तरीके से याद हो जाएंगे। अवे ये भीखू मामू तू बिंदु को पंचघाव है। थोड़ा फनी जैसा है दोस्तों वाक्य, पर इसमें आपको नदियों के नाम याद हो जाएंगे। देखिए अवे के आ से बन जाएगा अमरावती नदी, बे से बन जाएगा वेदावती नदी, ये से बन जाएगा येरला नदी, भीकू के भी से बन जाएगा भीमा नदी, कू से बन जाएगा कुंडली नदी, मामू के माँ से मालप्रभा नदी और मुंह से मूसी नदी, तू से बन जाएगा तुंगभद्रा नदी, बिंदु के बी से बनेगा बिंदी नदी और दू से बन जाएगा दूध गंगा नदी, को से हो जाएगा कोयना नदी, पंच से हो जाएगा पंचगंगा नदी, घाव के घा से हो जाएगा घटप्रभा नदी और बा से हो जाएगा वारणा नदी और हा के लिए यहाँ साइलेंट रखेंगे। तो देखा दोस्तों आपने इस सरल से वाक्य में आपकी पूरी चौदह नदी के नाम आ गए। अब ये भीखू मामू तू बिंदु को बन, तू बिंदु को पंचघाव है। अमरावती, वेदावती, येरला, भीमा, कुंडली, मालप्रभा, मूसी, तुंगभद्रा, बिंदी, दूधगंगा, कोयना, पंचगंगा, घटप्रभा और वारणा। तो दोस्तों ये ट्रिक थी कृष्णा नदी की सहायक नदियों की याद करने की। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये मेरा वीडियो और ट्रिक दोनों सही लगे होंगे और अच्छा लगा हो मेरा वीडियो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.